शाम की छोटी मोटी भूख हो या बड़ों या बच्चों किसी को ब्रेक्स में खाने का मन हो तो बनाएं Desi style macroni, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Desi style macroni बनाने के लिए सबसे पहले macroni को उबालेंगे। यह macroni मसाला दो सर्विंग के लिए है। एक कप macroni लें। अब एक सॉस पैन में तीन कप पानी लें, उसमें आधी छोटी चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच रिफाइंड oil डालें। गैस का फ्लेम हाई है। पानी में जब उबाल आ जाए तब इसमें एक कप macroni डाल दें। macroni को थोड़ा थोड़ा करके डालें, क्योंकि macroni जब हम पानी में डालते हैं तो पानी तेज़ी से ऊपर जाती है। थोड़ा थोड़ा करके सारा macroni डाल लें। macroni डालने के बाद एक स्पून की सहायता से macroni को ज़रूर चलाएं, नहीं तो macroni तले में जाके चिपक जाएगी। macroni को हर एक दो मिनट में बीच बीच में चलाते रहें ताकि ये तले से चिपके नहीं। macroni को कितनी देर उबालें? macroni के पैकेट पे इंस्ट्रक्शंस लिखे होते हैं इसे कितनी देर उबालना है। वैसे ये छः से सात मिनट में उबल जाती है। अभी macroni को उबलते हुए सात मिनट हो गए हैं, तो अभी macroni को एक बार चेक कर लेंगे ये अच्छे से कुक हुए या नहीं। एक फोर्क की सहायता से इसको प्रेस करें, ये इजीली प्रेस हो रहा है, इसका मतलब है macroni कुक हो गया है। अभी गैस का फ्लेम बंद कर दें और अब एक छन्नी लें, छन्नी में macroni को छान कर अलग रख लें। अभी हम Desi style macroni बना रहे हैं तो मसाले भी हमारे देसी होंगे। इसके लिए एक मिक्सी का जार लें। जार में चार लहसुन की कलियां, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दो सूखी लाल मिर्च, लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक चौथाई छोटी चम्मच साबुत काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच haldi powder और एक छोटा प्याज। प्याज हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि मसाले अच्छे से पिस जाएं। प्याज को रफली चॉप करके डाल दें। अभी जार में दो से तीन बड़े चम्मच पानी डालें और मसालों को पीस लें। Desi style macroni के लिए देसी मसाले तैयार हैं। मसालों को साइड रख लें। अब गैस पर एक पैन को गर्म करें। पैन के गर्म होने पर इसमें एक बड़ा चम्मच रिफाइंड oil डालें। oil के गर्म होने पर पैन को घुमा घुमा कर oil को चारों तरफ कर लें। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को फाइन चॉप करके डालें। गैस का फ्लेम शुरू से मीडियम ही है। प्याज को हमें गोल्डन कलर के होने तक भूनना है। इसमें चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा।
प्याज के गोल्डन कलर होने पर इसमें पिसे हुए मसालों को डाल दें। जार में जो मसाला बच गया है उसमें दो तीन बड़े चम्मच पानी डालें और उसको मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लें और उसको भी पैन में डाल दें। मसाला डालने के साथ ही गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर लें। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के टमाटर को फाइन चॉप करके डालें। साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाल दें। नमक स्वादानुसार लें। अब इसमें आधी छोटी चम्मच देगी मिर्च डालें। नमक और मिर्च को टमाटर मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करें। मसालों को ढककर हमें तब तक कुक करना है जब तक कि साइड से oil ना निकल जाए। बीच बीच में मसालों को चलाते रहें ताकि मसाले तले से जल नहीं जाएं। हर एक दो से तीन मिनट में मसालों को एक बार बीच में चला लें और साथ ही टमाटर को मैश करते रहें ताकि ये मैशी हो जाएं। मसालों को भूनते हुए चौदह पंद्रह मिनट हो गया है और मसालों के साइड से oil भी रिलीज हो गया है। एक बार मसालों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लें और अब इसमें उबाले हुए macroni को डाल दें। macroni को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लें ताकि हर एक macroni के ऊपर मसाले अच्छे से लिपट जाएं। macroni और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डालें और गरम मसाला को macroni के साथ अच्छे से मिक्स कर लें और गैस का फ्लेम बंद कर दें। हमारा ये देसी स्टाइल macroni मसाला बनके तैयार है। तो चलिए अब macroni मसाला को एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो macroni मसाला को कटी हुई धनिया पत्ती से सजाकर सर्व करें। आपको ये recipe कैसी लगी, साथ ही साथ आप ये भी बताएं कि आप देसी स्टाइल macroni मसाला किस तरह बनाते हैं।